हेलो दोस्तों, आपका मेरे चैनल न्यू Fashion Hut में स्वागत है। आज की इस video में मैं आपको कशहरे का कैसे नाप लें, कितना kashera रखें और कैसे इसकी कटाई करें, कैसे सिलाई करें, उसके बारे में बताने जा रहा हूँ। बढ़िया तरीके से सीखने के लिए आप video के स्टार्ट से एंड तक बने रहें। सबसे पहले मैं आपको नाप लेकर बताऊंगा कैसे कशहरे का नाप लेना है। सबसे पहले हम इसका घेर नापेंगे। चढ़ा, आ, इसकी चौड़ाई कितनी है, यह है फोर्टी फाइव इंच, पैंतालीस इंच है इसकी घेर है जो। उसके बाद हम इसकी लंबाई देखेंगे, ये लंबा है पंद्रह इंच, पंद्रह इंच लंबा है। अब हम इसकी चोली का नाप लेंगे। चोली जो है सेंटर में से ये भी पंद्रह इंच है। और उसके बाद हम मोरी जब पहुंचा देखेंगे, पहुंचा कितना है, कितना तैयार करना है हमने। पहुंचा जे साढ़े बारह इंच हमने तैयार करना है। इसके लिए हम कपड़ा लेते हैं, कपड़े को सिंपल तरीके से बिछा लेना है। उसके बाद जितना हमारा नाप था, घेर था, हमारा घेर था फोर्टी फाइव इंच, पैंतालीस इंच, हमने पैंतालीस इंच पे मार्क लगाना है जितना होगा। और उसके बाद हमने आठ इंच एक्स्ट्रा लेना है, ज़्यादा रखना है मार्जिन इसका, पैंतालीस से आठ इंच ज़्यादा लेना है, तभी kashera ये इतना घेर वाला बन पाएगा। आठ इंच एक्स्ट्रा लेंगे। दोबारा नाप लेते हैं हम। इसकी जो घेर था पैंतालीस इंच था, पैंतालीस इंच पे मार्क लगा लिया और आठ इंच हमने ज़्यादा रख लिया, टोटल तिरवंजा इंच हो गया, फिफ्टी थ्री इंच। इसको हमने फोल्ड कर लेना है फिफ्टी थ्री इंच पे जो मार्क लगाया था, और जो हमारा फालतू कपड़ा है हमने इसको निकाल देना है। ये कपड़ा निकालने के बाद हमने हमारा जो टोटल तिरवंजा इंच फिफ्टी थ्री इंच कपड़ा है उसको बिछा लेना है, फोल्ड कर लेना है उसको, चढ़ाई वाली लेंथ पे फोल्ड करना है। और एक सिलाई हमने इस कन्नी पे लगा देनी है और एक हमने दूसरी साइड पे लगा देनी है। दोनों साइडों पे इसकी सिलाई लगा देनी है। सिलाई स्टार्ट करते हैं हम इसकी। सिलाई हमने पैर पैर का मार्जिन छोड़कर लगानी है। हम नॉर्मल ऐसी सिलाई लगाते हैं सभी कपड़ों की।
ऐसे ही हमने हमारी दूसरी साइड पे उसकी सिलाई लगा लेनी है। ऐसी दोस्तों मैंने और भी बहुत सारी सिक्सटी फाइव पैंट वीडियो बना चुका हूँ। आप बहुत ही सिंपल वे में उनमें बताया गया है। आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर कर उन सभी वीडियो का लुत्फ़ ले ले सकते हैं। दोनों साइड सिलाई लगाने के बाद हम फिर टेबल पे चलेंगे। उसके बाद जो हमारा पैंतालीस इंच घेर था, हमारा पैंतालीस इंच पे घेर था, उसमें हमने पाँच इंच माइनस कर देना है, ये चालीस इंच रह जाएगा। चालीस इंच पाँच इंच इसमें कम कर कर फिर मार्क लगाना है। सभी कशहरों में ऐसा ही करना है आपने। चालीस इंच पे मार्क लगाकर हमने एक हिस्से को उठा लेना है और अब हम इसकी ऐसे सिलाई लगाएंगे। आपने सभी कशहरों में ऐसा ही करना है। जितना आपका घेर होगा उसमें से पाँच इंच माइनस कर देना है। उसके बाद इसकी सिलाई लगा लेनी है। दोस्तों जेकर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी प्लीज़ इसे लाइक ज़रूर करना। और आपको किसी पार्ट की या किसी भी चीज़ की वीडियो नहीं आती, सिलाई नहीं आती है तो आप मुझे कमेंट कर कर पूछ सकते हो। मैं वैसे ही वीडियो आपके लिए लेकर ज़रूर हाजिर होऊंगा। वैसे मैंने 65 प्लस वीडियो जो मैं अपने चैनल पे बना चुका हूँ, आप मेरे चैनल की वीडियो या प्लेलिस्ट में जाकर उन सभी वीडियो का लाभ ले सकते हैं। ऐसे हम सिलाई कंप्लीट कर लेंगे। कंप्लीट करने के बाद हम टेबल पे फिर चलेंगे। टेबल पे आपने दो कन्नियों को, दो कोनों को पकड़ लेना है। दो कोनों को पकड़कर सीधा कर लेना है। जो हमारी सेंटर वाली अब हम सिलाई लगाकर रखे हैं वो हमारे इसके क्रॉस करनी चाहिए बीच में से। इस बात का आपने खास ध्यान रखना है। ये सिलाई सेंटर में आएगी तो कशहरे की आपकी कटाई सही होगी। उसके बाद हमने एक साइड से इसकी कटाई कर देनी है। ऐसे आपने इसकी कटाई कर देनी है। जो हम अभी सिलाई लगा कर रखे हैं वो इसके क्रॉस मतलब इसके बीच में से लंघती है, गुजरती है। उसके बाद अगले दो कोनों को पकड़कर हम इसको अच्छे तरीके से बिठा लेंगे और टेबल पर बिछा लेंगे। आपने सारे कपड़े को बराबर कर लेना है। अच्छे तरीके से बिछाने के बाद हम एक हिस्से को उठाकर इसके दूसरे ऊपर पलट देंगे। दूसरे ऊपर हमने रख देना है ऐसे। नीचे वाली साइड जो है वो बराबर होनी चाहिए, ऊपर कम और ज़्यादा हो जाएगा कोई डर नहीं है। हमने नीचे से इसको बराबर कर लेना है।
उसके बाद हम इसकी लंबाई लेंगे, जितनी हमारी लंबाई हमने रखी थी, लंबाई थी हमारी पंद्रह इंच। पंद्रह इंच लंबाई थी तो हम पंद्रह इंच पे मार्क लगाएंगे। पहले पहला हमारा मार्क आएगा पंद्रह इंच पे, जितनी हमारी लंबाई थी। उसके बाद हम दो इंच <clears throat> मार्क लगाने के बाद दो इंच हम जो हमारा नाले के लिए नाड़ा डालने के लिए रखेंगे, एक्स्ट्रा होगा दो इंच। ऐसे मार्क इसके सामने और लगा लेना है। नाड़ा डालने के लिए जो हम नेफा होता है उसको उसके लिए रखेंगे। आप प्लास्टिक चाहे तो प्लास्टिक भी डाल सकते हैं, वो आपकी इच्छा है। मार्क लगाने के बाद फट्टी की सहायता से हमने इन दोनों मार्क को सीधा कर लेना है। ऐसे ही नीचे वाला मार्क लगा देना है। पंद्रह inch plus two inch total सतारह इंच हो गया। उसके बाद ऊपरी निशान से हमने इसकी कटाई कर देनी है और जो हमारे कपड़ा बचेगा वो फालतू नहीं होगा, वो हमारे लिए बहुत ही इम्पोर्टेंट होगा, क्योंकि उसकी सहायता से ही हम जो हमारी पट्टी लगाएंगे पहुँचों की। जरेब कपड़ा ही हमें चाहिए होता है। उसके बाद हम चिड़ी का निशान लगा देंगे, नाड़ा डालने के लिए होती है, दोनों साइड ये चिड़ी आती है। इसके बाद हम पहुँचे का मोरी का मार्क लगाएंगे। मोरी हमारी साढ़े बारह इंच थी तो साढ़े बारह इंच पे हमने मार्क लगाना है। दोनों साइड पे आपने मार्क लगा लेना है इसके। उसके बाद जैसे हमने पहले कटाई की थी वैसे ही साढ़े बारह इंच तक, बारह एंड हाफ इंच तक हमने इसकी कटाई कर देनी है। ऐसे हम नीचे वाले पार्ट की कटाई कर देंगे। कटाई करने के बाद हमने जो दो पट्टी की कटाई ऊपर पट्टी हमारी बची थी उसको उठा लेना है। उन पट्टियों को पहुंचे के बराबर रख लेना है, पूरा बराबर रखकर साढ़े बारह इंच पे मार्क लगाना है। कम और ज़्यादा नहीं होना चाहिए, इस बात का आपने खास ध्यान रखना है। और तीन इंच हमने ज़्यादा रखना है इसे, एक साढ़े बारह इंच पे मार्क आएगा और हमने तीन इंच और रखकर उसका कटाई कर देनी है। दूसरी पट्टी भी हमने ऐसी काट लेनी है, जो हमारे इसमें बीच जोड़ आते हैं उसको निकाल देना है, आगे पीछे कर लेना है। ऐसे हमने साढ़े बारह इंच पे मार्क लगाना है। जितना हमारा पहुंचा है, मोरी है, उतना ही मार्क लगाना है। जब आप कम और ज़्यादा लगाएंगे तो आपका पहुंचा जब सिलाई करेंगे वहाँ आपको दिक्कत आएगी। दोनों पर आपने मार्क लगा लेना है दोनों साइड पे। उसके बाद हम मशीन पे चलते हैं इसकी सिलाई के लिए। सबसे पहले हम जो हमने चिड़ी का मार्क लगाया था, कटाई की थी, उस चिड़ी की सिलाई करेंगे जो नाड़ा डालने के लिए होती है।
जेकर आप लास्टिक डालना चाहते हैं तो उसके लिए आपको चिड़ी रखने की ज़रूरत नहीं है, लास्टिक आप सीधा ही डाल सकते हैं। जेकर आपको लास्टिक डालनी नहीं आती तो मेरे चैनल में पजामे की लास्टिक की वीडियो है, आप उसमें देख सकते हैं। ऐसे ही आपने दूसरी चिड़ी की भी सिलाई कर लेनी है। दोस्तों जेकर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी प्लीज़ इस लाइक ज़रूर करना और कमेंट करके मुझे ज़रूर बताना कि आपको वीडियो कैसे लगी है, या आपको किस चीज़ की वीडियो और चाहिए, मैं उसके लिए वैसी वीडियो बनाकर ज़रूर हाजिर होऊंगा। चिड़ी का सिलाई करने के बाद हम नेफे की सिलाई करेंगे जो हमारे नाड़ा डालने के लिए होगी। इसमें नेफे की सिलाई जो बहुत ही सावधानी से करनी पड़ेगी, क्योंकि ये सारा जो kashera होता है वो रेव होता है। आपको सिंपल तरीके से नॉर्मल से इसकी सिलाई करनी है, जहाँ पर आएगा वहाँ पर इसकी सिलाई करनी है, किसी भी पार्ट को खींचना नहीं है। जेकर आप ऊपरी हिस्से को खींचेंगे तो आपको नेफे की सिलाई नहीं कर पाएंगे। सिंपल सा पकड़ कर इसका सिलाई करनी है, जेकर आप खींचेंगे तो सिलाई मुश्किल हो जाएगी। ऐसे ही आपने धीरे धीरे इसकी सिलाई कर लेनी है। मैं इसमें थोड़ी सी वीडियो स्किप कर रहा हूँ, अपने ऐसे ही सब सारी इसकी सिलाई कर लेनी है। एक हमने चिड़ी कंप्लीट कर लिया, हम दूसरे पार्ट शुरू करेंगे। ऐसे आपने दूसरे पार्ट की भी सिलाई कंप्लीट कर लेनी है। ये दोस्तों हमारी नेफे की सिलाई कंप्लीट हो गई है। अब जहाँ पर हम हमारी सिलाई स्टार्ट करते हैं और जहाँ पर एंड करते हैं वहाँ पे आपने डबल सिलाई लगा लेनी है ताकि इसका फटने का डर ना रहे। इसके बाद हम पौंचों की सिलाई करेंगे। पौंचों की सिलाई के लिए हमने जो पट्टी काटी थी सबसे पहले उसको उठाएंगे। पट्टी जो हमने साढ़े बारह इंच पे मार्क लगाया था और तीन इंच एक्स्ट्रा छोड़ा था, आपने थोड़ा सा ज़्यादा छोड़कर मार्जिन से इसकी सिलाई लगानी है। सिलाई हमने ठीक मार्क पे ही कंप्लीट करनी है, उससे आगे नहीं जाना है। डबल सिलाई आप ऐसे लगा सकते हैं। डबल सिलाई लगाने के बाद अपने नाखून की सहायता से इसे अच्छे तरीके से चीर लेना है। ऐसे आपने इसको सेंटर में से चीर लेना है। उसके बाद हमने थोड़ी सी सिलाई इसकी लगानी है ताकि आपको पहुँच की सिलाई लगाते वक्त किसी प्रकार की कोई दिक्कत ना आए। सिंपल सा हमने आगे तक इसको फोल्ड कर कर सिलाई लगा लेनी है, बस इतनी सी, ताकि जब हम पहुँच की सिलाई स्टार्ट करेंगे तब हमें थोड़ी सी परेशानी होती है। जब ऐसी सिलाई लगा लेंगे कोई परेशानी नहीं आएगी। उसके बाद हमें एक निक्की सी फट्टी चाहिए, ऐसे आपने इतना का काट लेना है और इसको फोल्ड कर लेना है। फोल्ड कर कर जहाँ से हमारी सिलाई स्टार्ट होगी उससे थोड़ा सा आगे रख कर इसको अटैच कर लेना है। ऐसे सिलाई थोड़ी सी दूरी पे हमने लगानी है ताकि हमारी सिलाई फ्रंट में से दिखे ना। ऐसे आपने इसको अटैच कर लेना है। उसके बाद हम कशहरे को उठाएंगे, या आप मार्क लगा लीजिए जहाँ से हमारी सिलाई स्टार्ट होगी। कशहरे को उठाएंगे और कशहरे का राइट साइड होगा, जो सीधा हिस्सा होगा उसके ऊपर होगा, ऊपर वाली साइड सीधी होनी चाहिए। उसके बाद हमने जो हमारी फट्टी है उसको उठाएंगे और इसके नीचे रख लेना है फट्टी को। तो जो हमने पट्टी लगाई है वो सिंपल सी बाहर दिखनी चाहिए, बस थोड़ा सा सिंपल दिखनी चाहिए। और सुई की सहायता से हमारे ऊपर kashera है उसकी पट्टी थोड़ी सी फोल्ड करेंगे। ऐसे आपने फोल्ड कर कर इसकी सिलाई स्टार्ट करनी है। ऐसे आपने इसकी सिलाई स्टार्ट करनी है। और सिलाई हमने पहली जो हमारी सिलाई होगी थोड़ा थोड़ा सा जो थले हमारे नीचे पट्टी है वो बाहर दिखनी चाहिए। थोड़ी थोड़ी पट्टी छोड़कर आधे इंच या पौने इंच तक हमने इसको फोल्ड करना है और ऊपरी भाग में सिंपल सा फोल्ड कर कर नीचे वाली फट्टी का मार्जिन हमने बाहर दिखाना है, जो दिखने में भी बढ़िया रहेगी। और ये सिलाई लगाते वक्त भी आपने खास ध्यान रखना है कि किसी भी या फट्टी को या कशहरे के ऊपर हिस्से को खींचने की ज़रूरत नहीं है। जेकर आप खींचेंगे तो सिलाई का एक या नीचे वाला हिस्सा या ऊपर वाला हिस्सा ज़्यादा हो जाएगा, ताकि हमारा जो एंड होगा इसका कशहरे का वो ठीक नहीं होगा और वो एक या नीचे वाला जो ऊपर वाला हिस्सा ज़्यादा हो जाएगा और आपको इसकी सिलाई दोबारा लगानी पड़ेगी। ये देखिए ये हमारा पूरा आएगा। सिंपल सिंपल सा आपने फोल्ड करना है। ये देखिए हमारा कोई भी हिस्सा कोई भी हिस्सा जो है कम और ज़्यादा नहीं है।
हाँ नीडल की सतह से, सुई की सतह से आपने इसका एंड भी वैसे ही करना है जैसे आपने इसकी स्टार्टिंग की थी। और सिलाई को हमने बाहर नहीं निकालना है, ऐसे ही हमने सिलाई इसकी डबल सिलाई स्टार्ट कर देनी है। थोड़ा सा आगे जाकर डबल सिलाई हमने जो पैर पैर इंच का मार्जिन छोड़कर सिलाई लगानी है। वैसे हमने सारी इसकी सिलाई ऐसे कंप्लीट कर लेनी है। पहली सिलाई लगाने में हमें दिक्कत होती है, दूसरी सिलाई वो सिंपल सी लग जाती है। ऐसे ही हमने एक और सिलाई लगाएंगे, मशीन को बाहर निकालने की ज़रूरत नहीं है। आप आपकी इच्छा है, आप कैसी इसकी दिख देना चाहते हैं, एक सिलाई की, दो की, तीन की, दो तो लगनी चाहिए ना, तीन हो जाए तो वो बढ़िया लगती है। ऐसे ही आपने पैर पैर इंच का एक मार्जिन और छोड़कर इसकी तीसरी सिलाई लगा लेनी है। आप चाहे तो एक सिलाई और लगाना चाहे तो और भी लगा सकते हैं, वो आपकी इच्छा है। तीन वैसे काफ़ी है। अब हम इसकी सिलाई मशीन को बाहर निकालेंगे और इसके जहाँ पर हमने फट्टी लगाई थी, स्टार्टिंग की थी, वहाँ पे हमने सिलाई इसका लगानी है ताकि जो हमारा जो कशहरे का पहुँचा है या मोरी है वो फटे ना। आपने इसमें तीन चार बार सिलाई लगा देनी है ऐसे आगे पीछे कर कर। ऐसे आपके कशहरे का जो पहुँचा है, मोरी है, वो फटेगी नहीं। ये सिलाई लगाने के बाद आपने कशहरे को उल्टा कर लेना है, रॉन्ग साइड ऊपर कर कर इसको बिछा लेना है। उसके बाद जो हमारी फट्टी है, जो फालतू कपड़ा रह गया है, ज़्यादा है, उसकी सिलाई लगाएंगे। ये सिलाई आपने जो स्टार्ट करनी है वो एंड से स्टार्ट करनी, आ, बीच में से, सेंटर में से स्टार्ट करनी है, सिरे से शुरू नहीं करनी। ऐसे ही आपने इसके भी सिंपल सिंपल कपड़ा फोल्ड कर कर इसकी सिलाई लगा लेनी है। दोस्तों, जेकर आपको मेरी video अच्छी लगी प्लीज़ इसे लाइक ज़रूर करना और कमेंट कर कर मुझे ज़रूर बताना कि आपको video कैसे लगी है या आप और किस पार्ट की video चाहते हैं। मैं आपके लिए वैसी video बनाकर ज़रूर हाजिर होऊंगा। आपने ऐसे ही इसकी सिलाई कंप्लीट कर लेनी है।
ये मेरी दूसरी video है कशहरे की। मैंने एक सिंपल से कशहरे की पहले भी video बनाई है, जेकर आप वह भी देखना चाहते हैं तो उसे भी देख सकते हो। वो video में जहाँ प्लेलिस्ट में जाकर आप उसका लाभ ले सकते हैं। ये सिलाई कंप्लीट होने के बाद हमारे कशहरे की जो सिलाई है वो कंप्लीट हो गई है। उसके बाद नाड़ा डालना रह गया है, वो आपको डाल लेना है। ये देखिए हमारे दिख देखिए कैसी आई है पहुँच के, कितनी बढ़िया लग रही है। ये देखिए, अब मैं इसका नाप लेकर आपको बताऊंगा कितना कितना हमारा कंप्लीट हो गया kashera. घेर हमारा पैंतालीस, साढ़े चौतालीस, पैंतालीस इंच था। ये देखिए हमारा साढ़े चौतालीस इंच ये कंप्लीट हो गया है। और उसकी जो लंबाई थी वो पंद्रह इंच थी, ये पंद्रह इंच भी कंप्लीट है। Thank you for watching my video.